दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपना खुद का एक GST Calculator टूल बना सकते हो, उस टूल को डिफरेंट डिफरेंट लोगों को सेल कर सकते हो, साथ ही आप डिफरेंट डिफरेंट मेथड से उसको मोनेटाइज भी कर सकते हो अपने खुद की वेबसाइट पे रख के। सो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हो 100% रियल GST Calculator यहाँ पे हमारे सामने बिल्ड हो चुका है। हमें यहाँ पे क्या-क्या डिटेल डालनी है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ पे अमाउंट डालना रहता है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे हम ये रैंडम अमाउंट ले लेते हैं 98,765। अब यहाँ पे हम जीएसटी रेट लेते हैं 18% और कैलकुलेट जीएसटी के ऊपर क्लिक करते हैं तो हमारा जो जीएसटी अमाउंट आएगा वो 17,777 आएगा और जो टोटल अमाउंट बनेगा वो 1,16,542 बनेगा। सो, कुछ इस टाइप से GST Calculator के माध्यम से जीएसटी को कैलकुलेट किया जाता है। ये ऑलमोस्ट फाइनेंस की हर एक जो है वेबसाइट के ऊपर ये टूल अवेलेबल रहता है। सो, इसी टाइप से आपको काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट सेगमेंट की वेबसाइट के ऊपर जो है ऐसे टूल देखने को मिल जाएंगे। तो वो टूल आखिर कहाँ से आते हैं? वो टूल हम ही बना के सेल करते हैं, हमारे जैसे लोग ही बना के सेल करते हैं। वो वेबसाइट वाले खरीदते हैं क्योंकि उनके पास इतना टाइम नहीं होता है कि वो किसी को हायर करे, उसको पे करे, उसके बाद वो टूल बनवाए। सिंपली बना बनाया टूल खरीद लेते हैं और अपनी वेबसाइट के ऊपर डाल देते हैं। अब आप खुद अपनी वन Tool Website या मल्टी Tool Website बना के भी इस मेथड से अर्निंग कर सकते हैं, जो कि मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। सो वीडियो को पूरा कंप्लीट एंड तक देखिएगा। अब आपको ये चीज़ कंफर्म है कि ये टूल 100% वर्क करता है। सो दोस्तों, किसी भी टूल को बनाने के लिए हमें चाहिए होती है उस टूल की स्क्रिप्ट, जो स्क्रिप्ट हमें बना के देती है ChatGPT। ChatGPT को हमें कमांड देना रहता है। ChatGPT हमारे लिए पूरी तरह से रेस्पॉन्सिव कोड बना के दे देती है। उस कोड को जैसे ही हम HTML segment में डालते हैं वो टूल में तब्दील हो जाता है, बन जाता है। सो देखिए ध्यान से, write a complete responsive code of the GST Calculator tool with colourful styling and all its feature. Use any free library if required to make this tool in HTML and CSS with JavaScript. So, जैसे ही हमने ChatGPT को ये कमांड दिया, ChatGPT ने हमारे लिए good and service tax calculator tool जो है बनाना शुरू कर दिया और आप देख सकते हैं, देखते ही देखते हमारे सामने ये स्क्रिप्ट तैयार हो गई। अब अगर आप चाहते हैं कि इसी सेम टूल के लिए आप दोबारा ChatGPT से कोडिंग करवाएं तो आप दोबारा यहाँ पे सेव एंड सबमिट पे क्लिक करेंगे। आप जितनी बार भी ChatGPT को बोलेंगे, ChatGPT आपके लिए ये स्क्रिप्ट बना के दे देगी।
और आपको उस स्क्रिप्ट का यूज करके सिंपली पैसे अर्न करने हैं, उसमें कोई भी डाउट नहीं है। सो, अब ध्यान से देखिए, स्क्रिप्ट यहाँ पे हमारे सामने तैयार हो रही है। आप इस स्क्रिप्ट को भी चेक कर सकते हो, कॉपी करेंगे, यहाँ पे लाएंगे एंड ये वाली स्क्रिप्ट अपन यहाँ से उड़ाएंगे, यहाँ पे पेस्ट करेंगे, रन के बटन पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये हमारे सामने GST Calculator आ चुका है। सो, यहाँ पे हमें अमाउंट एंटर करना रहता है, कैलकुलेट जीएसटी पे क्लिक करेंगे, डेटा आपके सामने है। सो, इस टाइप से चीज़ें जो है यहाँ पे हाँ, जनरेट होती है। सो, अब आगे बढ़ते हैं और मैं आपको एक वेबसाइट बनाना सिखाता हूँ, उस वेबसाइट पे इस टूल को डालना सिखाता हूँ और उस वेबसाइट को मोनेटाइज करना भी सिखाता हूँ। साथ ही दो ऐसी वेबसाइट दूंगा जिनके ऊपर आप इन स्क्रिप्ट को डायरेक्टली सेल कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, ये रेस्पॉन्सिव स्क्रिप्ट है, इनको डायरेक्टली आप सेल कर पाओगे। सो, उसके लिए आपको गूगल पे आना है एंड सर्च करना है blogger. blogger जब आप सर्च करोगे ये लिंक आएगा। blogger बेसिकली गूगल का ही एक फ्री प्लेटफॉर्म है। अगर आप वर्डप्रेस पे वेबसाइट बनाने जाओगे तो आपको डोमेन एंड होस्टिंग ये दोनों चीज़ें खरीदनी पड़ेगी एंड हर साल आपको रिन्यू भी करवाना पड़ेगा। अब जो भी प्लान सेलेक्ट करेंगे उसके हिसाब से आपको रिन्यू करवाना पड़ेगा। लाइक आपने थ्री मंथ का सेलेक्ट किया है या सिक्स मंथ का या ट्वेल्व मंथ का, यानी कि आपको लाइफ टाइम पे करना पड़ेगा, ये चीज़ आप समझ लीजिए। लेकिन अगर आप blogger के ऊपर वेबसाइट बनाते हैं तो ये हंड्रेड परसेंट फ्री है, लाइफ टाइम के लिए फ्री है। सो, इस लिंक पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे ये पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे क्रिएट योर ब्लॉग के बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे आपके सामने आपके सारे जीमेल अकाउंट आ जाएंगे। एक बार आपके जीमेल अकाउंट को आप सिलेक्ट कर लोगे, किसी भी एक को सिलेक्ट करना है तो आपके सामने ये पेज आएगा जहाँ पे आपको अपने ब्लॉग का नेम सेलेक्ट करना है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्लॉग का नेम अपन सेलेक्ट कर लेते हैं, GST Calculator Tool, और आप देख पा रहे हो हमने नेम सेलेक्ट कर लिया। नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे। अब हमें अपने ब्लॉग का यूआरएल सेलेक्ट करना है, जो कि आप देख ही पा रहे हो GST Calculator Tool, यहाँ पे नेम आ चुका है। सो, अब यहाँ पे पीछे कोई रैंडम नंबर मैं ऐड कर देता हूँ, सेव के बटन पे क्लिक कर देता हूँ तो जो है हमारा यहाँ पे ब्लॉग बन के रेडी हो जाएगा। और अब आना है आपको पेजेज के ऊपर, पांच पेजेज बना लेने अगर आप एडसेंस का अप्रूवल चाहते हो तो। Term and condition, about us, contact us, privacy policy and disclaimer, ये वो पांच पेजेज है जो आपको बना लेने हैं। गूगल पे इजीली आप बना लोगे, आप ट्राई करिए कि कैसे बनाएं। सो, थीम पे आना है एंड यहाँ से कोई भी डिसेंट थीम आपको लगा लेनी है। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे ये कॉन्टेम्पो पिंक थीम लगा के बताता हूँ आपको।
उसके बाद आपको आना है सेटिंग के ऊपर एंड यहाँ पे देखिए आपने टाइटल डाल दिया है, लेकिन आपकी वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन अभी भी डालना है, तो यहाँ पे 500 कैरेक्टर तक आप अपनी वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन डालिए। ब्लॉग की लैंग्वेज जो कि यूके की इंग्लिश सेलेक्ट है, इसको यूएस की इंग्लिश में तब्दील करिए। एंड उसके बाद जो है नीचे स्क्रॉल करना है आपको, कमेंट मॉडरेशन को जो है यहाँ पे नेवर से ऑलवेज पे लाके सेव कर देना है। और नीचे स्क्रॉल करने पर आपको मेटा टैग का ऑप्शन मिलेगा, इसको इनेबल कर देना है और सर्च डिस्क्रिप्शन में अपने मेटा टैग डाल देना है। और नीचे स्क्रॉल करने पर आपको क्रॉलर एंड इंडेक्सिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे कस्टम रोबोट टेक्स्ट इनेबल कर देना है, कस्टम रोबोट हेडर टैग भी इनेबल कर देना है और गूगल सर्च कंसोल में आपको अपनी वेबसाइट को ऐड कर देना है। इतना करने के बाद आपको आना है पोस्ट के ऊपर एंड न्यू पोस्ट के बटन पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे टाइटल डालना है अपना, जो भी आपका GST calculator टूल है। सो टाइटल हमने डाल दिया। अब आपको लेबल बनाना है, तो लेबल में मैं यहाँ पे टूल्स नेम सेलेक्ट करता हूँ। फिर आपको परमालिंक पे आना है एंड कस्टम परमालिंक के बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपका टाइटल आपको पेस्ट कर देना है। फिर नीचे सर्च डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पे आपको अपने मेटा टैग डालने हैं, यानी कि ऐसे टैग डालने हैं जो कि लोग सर्च करेंगे और आपका टूल वहाँ पे रिकमेंड होना चाहिए। इस टाइप से आपको टैग डालने हैं। फिर यहाँ पे टाइटल के नीचे ये जो पेंसिल का आइकन है इस पर क्लिक करना है और एच टी एम एल व्यू को सिलेक्ट कर देना है। जो भी कोडिंग अवेलेबल हो उसको आप हटा दीजिएगा। फिर जो है आपको आना है GST calculator टूल पे, यहाँ से यानी कि ChatGPT पे आना है एंड यहाँ से जो कोडिंग हमें मिली है उस कोडिंग को कॉपी करना है एंड अपने blogger पे आना है और उस कोडिंग को कर देना है पेस्ट। अब आप चाहे तो यहाँ पे कोई इमेज ऐड कर सकते हैं जिससे कि ये और ज़्यादा अट्रैक्टिव बने, बट करंटली मैं इसको जो है यहाँ पे आपको पब्लिश करके दिखा देता हूँ। सो हम यहाँ पे पब्लिश के बटन पे क्लिक करेंगे, कंफर्म के बटन पे क्लिक करेंगे, हमारा टूल पब्लिश हो चुका है। अब मैं आपको इस टूल को यूज करके बताता हूँ ताकि अगेन आपको पता रहे कि ये 100% रेस्पॉन्सिव टूल है। तो व्यू के बटन पे हम क्लिक करेंगे, हमारा टूल ओपन हो जाएगा। करंटली ये थीम जो है बेसिकली सही नहीं है, तो मैं यहाँ पे कोई दूसरी थीम लगा के आपको बताता हूँ। इस थीम में सिनेरियो सही नहीं बता रहा है। सो यहाँ पे अपन इस लाइट थीम को अप्लाई करके देखते हैं, राइट। सो रिफ्रेश के बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे भी ये थीम जो है सेट नहीं हो रही है, इसके लिए मुझे एक ही थीम सही लग रही है करंटली। सिंपल ब्लॉग वाली थीम जो है काफ़ी बढ़िया लग रही है, उसको अप्लाई करते हैं। और अब 100% ये टूल यूज करने लायक बन चुका है। देखिए ध्यान से यहाँ पे, सो, यहाँ पे आप देख पा रहे हो GST Calculator टूल हमारे सामने आ चुका है और वो भी काफ़ी यूनिक वाला है। यहाँ पे देखिए आपको इंटरेस्ट रेट सिर्फ सेलेक्ट करनी है, टाइप भी करने की ज़रूरत नहीं है। एंटर अमाउंट में मान लीजिए आपका sixty eight thousand nine hundred, six lakh eighty thousand nine hundred का अमाउंट है, उसके ऊपर आपको 18% के हिसाब से जीएसटी कैलकुलेट करना है। सो कैलकुलेट जीएसटी के बटन पे क्लिक करेंगे, टोटल अमाउंट आपका eight lakh three thousand four hundred sixty two rupees आएगा एंड जीएसटी का जो अमाउंट है वो आप देख पा रहे हो one lakh twenty two thousand five hundred sixty two rupees आएगा। सो इस हिसाब से जीएसटी पूरा यहाँ पे कैलकुलेट की जाती है, यानी कि जो अमाउंट रहता है उसके ऊपर 18% एक्स्ट्रा जोड़ दिया गया जो जीएसटी का हुआ, तो टोटल अमाउंट इतना बना और ये 18% इसका, राइट। सो, इस टाइप से ये चीज़ें वर्क करती है। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पे पहली बार आए हो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें। सो, दोस्तों अब आप अपनी एड वेबसाइट, ये जो टूल है tool website, इसको मोनेटाइज करवाना चाहते हो तो उसके लिए एडस्टेरा एक एड नेटवर्क है जो आपको इजीली मोनेटाइजेशन इनेबल करके दे देगा, भले ही आपकी वेबसाइट पे कम ट्रैफिक है तब भी। लेकिन यहाँ पे एक ही प्रॉब्लम है, वो ये कि यहाँ पे रेवेन्यू आपका एडसेंस के मुकाबले थोड़ा कम बनेगा। तो मेहनत करके आपको 10-15 ब्लॉग आर्टिकल लिख के एडसेंस का जो है मोनेटाइजेशन इनेबल करवा देना है। अन्यथा अगर आप कुछ नहीं करना चाहते तो एडस्टेरा से मोनेटाइजेशन इनेबल करवा के इस लिंक को डिफरेंट डिफरेंट जगह पे शेयर करिए। अच्छा ट्रैफिक एक बार आने लग गया तो यहाँ से भी डिसेंट अर्निंग आप जनरेट कर लोगे और यहाँ से बेसिकली आप पहले दिन से ही कमाई शुरू कर सकते हो। ये एक एडवांटेज है। एडसेंस के मुकाबले हल्की सी कम अर्निंग होगी, ये डिसएडवांटेज है। हालांकि मैं जो है अपना एक्सपीरियंस यहाँ पे बता रहा हूँ, बेसिकली मेरी जितनी इस प्लेटफॉर्म के साथ अर्निंग हुई है उस हिसाब से। सेकंड चीज़, आप इन Tool Website को अपना एक फ्री ऑनलाइन स्टोर बना के उसको सेल कर सकते हो। देखिए यहाँ पे अगर आप कोई भी प्रोडक्ट सेल करना चाहते हो ऑनलाइन तो उसके लिए ये बेस्ट प्लेटफॉर्म है। इंस्टामोजो पे अपना पेमेंट गेटवे लगा के इजीली कर सकते हो, कोई हार्ड प्रोसेस नहीं है, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, एक रुपये भी इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। सो वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पे पहली बार आए हो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching friend.